नमस्कार, MV Health Tips चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो मैं बताती और अपने दातों का स्वेद कात्स में किसी के दातों में पीला पन और काला पन होता है तो कुछ लोग तो दातों में कीडा लगने की समस्या भी होती है जो लोग दूशित खानपान अधिक चाय कौफी का सेवन करते हैं या अपने दात साफ नहीं करते हैं उन्हें दातों से समंधी अधिक समस्या होती है आज हम दो मिनट में पीले दातों से सफेद दात करने का घरेलू नुसका बताते हैं उसका नाम तो आपने सुना ही होगा जैसे सर्सों का तेल जी हाँ सबजी छोकने और सर पे लगाने के अलावा सर्सों का तेल दातों का पीलापन हटाने में भी काफी साहता करता है तो आईए इस उपाइकन उसका लिख लीजिए सरसो के तेल से दात चमकाने के लिए आपको लगबग दो चमच सरसो का तेल लेना होगा एक चमच नमक, एक चमच बेकिंग पाउडर की जुरुत है सरसो के तेल और नमक का मिश्म बना कर दातों से पीला पना आप दो मिनट में दूर कर सकते हैं और दातों की हर समस्या को भी दूर करता है यह एक वरदान है इसमें उप्योग में लाने के लिए एक चम्मच सरसो के तेल में आदा चम्मच नमक मिला कर लगबग 10 मिनट तक मसाज करें अपने दातों की इस नुस्के से आपको तुरंथी असर दिखने लगेगा और आपके पीले दात सफेद हो जाएंगे इसके अलावा आप सरसो के तेल में बेकिंग सुडा मिला कर भी अपने दातों को साफ कर सकते हैं अगर आपके दातों में दर्द और पीले पन दोनों से परिशान है तो आप रोजाना सुबे सर्सों के तेल में नमक वे बेकिंग सोडा मिला कर उसका पेस्ट बना ले और उसे दातों की तरह ब्रश करें इससे आपकी दातों से समंदित सभी बिमारियां तो दूर हो जाएंगी साथ इसाथ आपके दात स्वस्त मदबूत और चमतकार भी होंगे ऐसे ही घरेलू नुसके अपना कर आप अपने दातों को साफ चमतकार मोती जैसे बना सकते हैं दोस्तों ऐसी ही कुछ टिप्स लेकर मैं फिर से आपके पास आती रहूंगी उन टिप्स को जानने के लिए आप मेरे चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए